omshanti. उन्नीस मार्च के श्रोतान में आपका स्वागत है। मेरा मेरा मेरा, problem problem problem, tension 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 और बेफिक्रात नहीं हो सकते हैं। तो परमात्मा कहते हैं मेरे को तेरे में परिवर्तन कर बेफिक्र बादशाह बनने वाले खुशी के खजाने से भरपूर भवा। मेरा है क्या, कौन मेरे से क्या ले जा सकता है? मेरा है ही क्या, कौन मुझसे क्या छीन सकता है, मेरे से क्या ले जा सकता है? ये जब तक महसूसता में नहीं आएगा तब तक परेशान रहेंगे। तो जिन बच्चों ने सब कुछ तेरा किया वही बेफिक्र रहते हैं। मेरा कुछ नहीं, सब तेरा है। जब ऐसा परिवर्तन करते हैं हो तब बेफिक्र बन जाते हो। जीवन में हर एक बेफिक्र रहना चाहता है। जहाँ फिक्र नहीं वहाँ सदा खुशी होगी। तो तेरा कहने से, बेफिक्र बनने से खुशी के खजाने में भरपूर हो जाते हो। परमात्मा का सारा कुछ है, कुछ नुकसान हुआ मेरा नहीं हुआ, परमात्मा का भी नुकसान नहीं हुआ, किसका नुकसान हुआ? कुछ है ही नहीं नुकसान, आपकी चीज़ ही नहीं कुछ, क्योंकि हम कुछ ओन ही नहीं करते हैं, हमारा कुछ है ही नहीं। आप बेफिक्र बादशाहों के पास अनगिनत अखूट अविनाशी खजाने हैं जो सतयुग में भी नहीं होंगे। तो वो खजाने जो कि फिजिकल खजानों के कंपैरिजन में बहुत इन्फानाइट वैल्यू के हैं, बेअंत वैल्यू के हैं, उसके सामने अभी के विनाशी खजाने कुछ भी नहीं हैं। तो सतयुग में वो सारे खजाने हमारे साथ में होंगे। वो कौन से खजाने हैं उनको समझने के लिए आप brahmakumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय में जाकर के इस खजाने को समझें। omshanti.